शत्रंद ग्रैंड मास्टर प्रविन थिपसे 16 जुलाई को राजधानी रायपूर में चेस ओलंपियार टार्च रिले रेकर आएंगे और पंडित दिन दयार ओडिटोरियम में आयोजित मुख्य समारों में राज़िकी मुख्यमंद्री भुपेश बगहिल को राजधानी रा चेस ओलंपियार टार्च लेकर आने वाले हैं और पंडित दिन दयार ओडिटोरियम में आयोजित मुख्य समारों में राज़िकी मुख्यमंद्री भुपेश बगहिल को चेस ओलंपियार टार्च सौपेंगे इस आयोज़िन को सफल बनाने के लिए 36 ओलंपिक संग के चेस ओलंपियार टार्च रिले को स्वामिवेकरन विमानतल रायपूर में 16 जुलाई को ग्रैंड मास्टर प्रविन ठिप से लेकर आएंगे मानाविमानतल में स्वागत के बाद वी आईपी चौक तेली बांधा चौक नगर घड़ी चौक से लेकर जैस्तंब चौक तक स्कूली बच्चों समेत आम जनता के साथ खेल संकी पदादिकारियों द्वारा भवी स्वागत किया जाएगा इस दोरान जैस्तंब चौक में आम जनों को सेल्फी लेने का मौका भी दिया जाएगा स्वागत के बाद पंडित दीन नयाल ओडिटोरियम में मुखिमंती हुपेश बगहिल के आथिति में स्वागत समारों का आयोजन भवविता से किया जाएगा इस मौके पर ग्रेंड मा स्वाधान में माननी प्रधान मंतर जी नरेंद मोधी जी ने जो टार्च रिले वहां से दिल्ली से प्रारम किया था वो विविन राजियों में होते हुए 16 जुलाई को सुबह 9 बजे एरपोर्ट पे पहुँच रही है इस टार्च को लेके प्रविन थिपसे जी जो ग्रैं स्वाधान में स्वाधान में स्कूल के बच्चों के दोरा किया जा रहा है दूसरा हमारे ओलंपिक संग और खेल संग के लोग नगर घड़ी में इसका स्वाधा करेंगे जैस्थम चौप में आम जनता के लिए रखा गया है सेलफी जोड बनाया गया वहाँ पे स्वाधत होगा उसके बाद होगा आडिटोरियम में जाएगा आडिटोरियम में जाने के बाद मानि मुख्यमंतरी जी उस समारों की मुख्यतिती रहेंगे उनको 36 गड़ी महतारी के रूप में एक विशेश महतारी का स्वरूप बनाते हुए उसके माद्यम से माननी मुख्यमंत्री जी को प्रविन्थिप से और उनके द्वारा ये जो टार्च है वो दी जाएगी वहाँ पे एक रंगा रंग कारकम रखा गया है और माननी मुख्यमंत्री जी उस टार्च को हमारी ओलंपियाग में दो बार की विजेता किरन अगरवार जी को वो देंगे और उसके बाद वो टार्च जो है वापस हैदराबाद के लिए रवाना होगी ये टोटल कारकम है हमारा और बड़े गवरों की बात है ये हमारे माननी मुख्यमंत्री जी ने अपनी इसमें सहमत्ती दिया है बहुत वेस्ट होने के बाद वो इस कारकम में उपस्थित रहेंगे और उनके द्वारा ही टार्च जो है और वहाँ पे प्रदान मंत्री जी का तीन मिनट का जो बोदन है वो भी वहाँ पहोगा जो नाव सेंट्रल से आए हुए है भारत सरकार से जो नियम आए हुए उस नियमों के तहत उलम्पिक संग कॉमिनेशन करते हुए इस कारिकम को पुरा करें हम सब भारतवासियों के लिए बहुत गर्व के दो प्रसंग बने हैं खेलों की दुनिया में शत्रंज उलम्पियाड के इतिहास 95 साल के इतिहास में पहली बार शत्रंज उलम्पियाड भारत में होने जा रहा है चन्नी में ये 28 जुलाई से 10 अगस्ट के बीच होगा आप सब जानते हैं कि शत्रंज का जन्म भारत में हुआ तो अपने ही जन्म स्थल में ये 95 साल की यात्रा करके आया है ये पहला मौका है कि उलम्पियाड जितना बड़ा आयोजन और ये जो आयोजन है भारत में आयोजित होने वाला सबसे बड़ा खेल आयोजन भी होने जा रहा है इस आयोजन में 188 देश भाग ले रहे हैं 2000 से ज़्यादा विश्व के शिर्ष खिलाडी इसमें सम्मिलित हो रहे हैं तो ये सबसे बड़ा आयोजन है इसी क्रम में एक और जो बड़ी उपलबजी जो जूड़ी है कि चुकि भारत में सत्रेंज का जन्म हुआ तो ये एक नई परंपरा यहां से चालू हो रही है वर्ट चेस फेडरेशन के प्रेसिदेंट स्री जोकुविक साहब ने ये दिया है कि अब से जब कभी भी दुनिया में कहीं भी सत्रेंज का ओलंपियाड होगा भारत से ही टार्च निकला करेगी तो ये बहुत बड़ी उपलबजी है बहुत बड़ा एतिहासिक आफसर है और हमें गर्ब भी है खुशी भी है कि 36 गर्ड में इस ओलंपिक टार्च का स्वागत प्रजेश शाषन ओलंपिक असोसेशन और राज्य संग के खिलाडी सदस्ट सबगी के दौरा दिल खोल के इसका स्वागत करने की जो तेहरी की जा रही है मैं पूर संतुस्त हूँ पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि राएपूर में जो ओलंपिक मशाल का जो स्वागत किया जाएगा ये भारत में सबसे अच्छा स्वागत होने जा रहा है सब के लिए प्रेड़ना रहेगी सब के लिए उस्सावर्दक रहेग वहराल इस भाववे आयोजन की तैयारिया जोरो शोरों से राजधानी राएपूर में की जा रही है बिलो रिपोर्ट ग्रेन एसेन नियूज